हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप घर बैठे cricket bet, casino, cricket and PSL, IPL, Big Bash League, women cricket league, South Africa league, बहुत सारे तरह के गेम्स पे आप कैसे घर बैठे खेल सकते हो, तो वो सब मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें आना है अपने क्रोम में। फ़िलहाल तो मैं ब्राउज़र पे जाऊंगा, क्योंकि ब्राउज़र में जाने के बाद मैं यहाँ मास्टर आईडी को ओपन करता हूँ यहाँ से, जो कि आपको नहीं मिलेगी लेकिन आप क्लाइंट आईडी पे प्ले करोगे, ठीक है। तो यहाँ जाके मैं आपको एक दिखा देता हूँ डेमो आईडी बना के। तो यहाँ मैं डमरू यहाँ से क्लिक कर लेता हूँ और नेम डालता हूँ डेमो, ठीक है। डेमो नेम डालने के बाद पासवर्ड जनरेट कर देता हूँ और इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। अब उसके बाद मैं अपना मोबाइल नंबर एक डाल देता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर बैलेंस अभी ज़ीरो रख रखा है मैंने, तो बैलेंस मैं नहीं डालूँगा इस आईडी में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारे को क्रिएट कर देना है। तो जैसे ही हम यहाँ से क्रिएट करते हैं, क्रिएट होने के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पर क्लाइंट आईडी में ये डेमो बन चुका है, जिसका क्लाइंट कोड है three seven zero six nine three, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर क्रोम पे आना है। क्रोम पे आने के बाद यहाँ हमारे को सर्च करना है वेट नाइन्टी फाइव डॉट इन, ठीक है, वेट नाइन्टी फाइव डॉट इन। इतना सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। इंटरफेस आने के बाद आपने यहाँ पर डालना है क्लाइंट कोड, जो कि हमारा था three seven zero six nine three, ठीक है। तो यहाँ पर हम three seven zero six nine three डाल लेते हैं और ये पासवर्ड को यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद रिमेंबर मी करके साइन इन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमारे सामने आईडी ओपन हो चुकी है। तो इसमें बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशंस भी दे रखे हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हो लॉगिन करने के बाद अपना पासवर्ड बदल लें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है पासवर्ड आप बदलें नहीं बदलें। मेरे हिसाब से नहीं बदलना चाहिए, क्योंकि ऐसा कुछ खास नहीं होता है। एजेंट के पास आपका पासवर्ड हमेशा रहता ही है, अगर आप बदल भी दोगे तो, ठीक है। तो दूसरा, दूसरे नंबर पर है प्रत्येक गेम के लिए सौ रुपये कॉइन चार्ज और टेस्ट गेम में प्रतिदिन सौ रुपये कॉइन चार्ज रहेगा। ऐसा कोई सीन नहीं है, वो पहले होता था, अभी यहाँ पर बंद कर दिया गया पूरी तरह से, ठीक है। अब आप लोग देख सकते हो थर्ड में है गेम रद्द होने या टाई होने के होने पर मैच के सभी सौदे रद्द माने जाएंगे और सेशन पूरे हो चुके हैं उनके हिसाब से ही कॉइन कम या ज़्यादा होंगे। तो ये तो हर आईडी में अवेलेबल रहता है कि आप मतलब जो भी अगर मैच टाई होता है या रद्द होता है तो पैसे जो आपके टीम पे लगे होते हैं वो वापस आ जाते हैं और सेशन का अपना जो रहता है वो हिसाब हो जाता है, ठीक है। मैच के दौरान भाव का, भाव को देख व समझ के ही सौदा करें। किए गए किसी भी सौदे को हटाया या बदला नहीं जाएगा। सभी सौदे के लिए आप स्वयं ही जिम्मेदार होंगे, ये भी सही है। चलो फाइव नंबर पे देख लेते हैं। मैच या सेशन भाव गलत चलने पर जो भी मैच या सेशन के सौदे हुए हैं वह स्वतः हटा दिए जाएंगे। तो ये होता है कभी-कभी गलत सौ, सौदा आ जाता है तो वो हट जाता है, ठीक है। मैच में जो सेशन कंप्लीट होंगे सिर्फ उनके हिसाब से कॉइन कम या ज़्यादा होंगे। जो सेशन कंप्लीट नहीं हुए हैं वो सारे सेशन रद्द हो जाएंगे। ऐसा रहता है कि कभी-कभी बारिश होगी, पंद्रह ओवर का अपना अपन ने यस नोट कर रखा है, पंद्रह ओवर कंप्लीट नहीं होता है तो वो कॉइन वापस कर देते हैं, ठीक है। मैच में ओवर कम होने पर एडवांस सेशन फैंसी कैंसिल हो जाएगी। जैसे कि अब मान लो बीस ओवर का मैच है और अठारह का रह गया तो वो वहाँ से हट जाएंगे बीस वाले। तो मैच में ओवर कम होने पर अगर सेम टीम दोबारा खेलने के लिए आती है तो जो रनिंग में प्लेयर के रन और पार्टनरशिप डिक्लेयर होंगी, अगर वो ओवर कम होने पर दूसरी टीम खेलने के लिए आती है तो जो रनिंग में प्लेयर पार्टनरशिप है वो रद्द हो जाएगी। जैसे हमने अभी इंडिया के खेल रहे हैं विराट कोहली मान लो, कोई भी रोहित शर्मा मान लो, इनके हमने रन को यस कर रखा है, अब वो नहीं आती है टीम, दूसरी टीम आएंगी, ठीक है, तो उनके वाले डिक्लेयर जो है नहीं होंगे। अगर वही टीम खेलने आती है, इंडिया ही खेलने आती है, तो फिर डिक्लेयर होंगे, ठीक है। अब दस नंबर पे प्लेयर के रिटायर्ड हर्ट या इंजर्ड होने पर प्लेयर के रन डिक्लेयर किए जाएंगे, ठीक है, जैसा भी होगा डिक्लेयर होगा, है ना। सेशन को डिक्लेयर और कैंसिल करने के लिए कंपनी का निर्णय अंतिम होगा। ऐसी स्थिति में किसी भी तरह का वाद विवाद मान्य नहीं होगा। चलो ये भी सही है। बारह नंबर पे है, टेस्ट में पारी डिक्लेयर होने पर जो सेशन रनिंग में है उस सेशन को डिक्लेयर करने के लिए दूसरी टीम के ओवर या बॉल काउंट किए जाएंगे। ये तो बात सब में लागू रहती है। अब थर्टीन नंबर पर है, T twenty ODI test match में अगर पेनल्टी रन आते हैं तो वो किसी भी सेशन में नहीं जोड़े जाएंगे। ये भी हर जगह रहता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फोर्टीन नंबर पे है, किसी भी टेक्निकल एरर के कारण भाव और सेशन आईडी पर चिपके हुए हैं, ये रिजल्ट आ गया है तो रिजल्ट आने के बाद वाले और चिपके हुए सभी सौदे रद्द होंगे, इसमें कोई वाद विवाद मान्य नहीं होगा, ठीक है। अब फिफ्टीन नंबर पे आता है, मैच चालू होने पर प्लेयर की फैंसी तभी मान्य होगी जब प्लेयर खेलने आता है। अगर उसकी जगह कोई और प्लेयर आता है तो उस प्लेयर की सारी फैंसी रद्द कर दी जाएंगी, ये तो नॉर्मल है। अब सोलह नंबर पर है, मैच का रिजल्ट किसी भी कारण नहीं आता है तो इस स्थिति में टी ट्वेंटी टी टेन में मिनिमम तीन ओवर और टी ट्वेंटी में मिनिमम पाँच ओवर और ओडी में दस ओवर कंप्लीट होने पर विकेट पार्टनरशिप और प्लेयर फैंसी उसी रन पर डिक्लेयर की जाएगी, अन्यथा रद्द हो जाएगी। चलिए ये भी सही है। सत्रह नंबर पे है नोट, सर्वर या वेबसाइट में किसी भी तरह की खराबी आने या बंद हो जाने पर केवल किए गए सौदे मान्य होंगे, ऐसी स्थिति में किसी भी तरह का वाद विवाद मान्य नहीं होगा। चलिए ये सारा कुछ हो गया है, अब इसको हम कंटिन्यू कर देते हैं, आप भी एक बार पढ़ लेना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इन प्ले में आ गए हम। इन प्ले में आने के बाद हमने यहाँ क्लिक करना है। आप देख सकते हो Zimbabwe versus West Indies test match चल रहा है, Australia versus India women T twenty चल रहा है, Dhaka versus Chattogram T twenty चल रहा है, Comilla versus Fortune T twenty चल रहा है और Pretoria versus Paarl T twenty. चलिए इस तरह के हो गए अपने ये यहाँ पे कसिनो तीन पत्ती ये कमिंग सून में है। अब बाकी और भी आइडिया है जिनमें कसिनो ये तीन पत्ती वगैरह ये सारे ओपन रहते हैं। जो भी आपके गेम रहेंगे कंप्लीट हुए वो यहाँ दिख जाएंगे, ठीक है। और जो भी आपकी प्रोफाइल है, आपका नाम यहाँ सारा कुछ दिख जाएगा, क्लाइंट कोड, ठीक है। उसके बाद आपका लेजर, आप कितना विन हुए कितना हारे हो आज तक, तो वो सारा आपको लेजर में दिख जाएगा। पासवर्ड चेंज करने के लिए ये है, और उसके बाद आईपीएल विनर टीम में ये जब आईपीएल स्टार्ट होंगे जब होगा, ठीक है। ऐसा था, आपकी आईडी बन चुकी है, आपका सारा कुछ हो गया। अब मेन बात आती है कि आईडी कैसे बनेगी। तो आईडी आप नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर दिया जाएगा, उस नंबर पे आप कॉल या व्हाट्सअप करके आप आईडी बनवा सकते हो, ठीक है। वहाँ से आपको डेमो आईडी भी मिल जाएंगी, लेकिन आप फिर डेमो आईडी में से सेलेक्ट करके आप आईडी बनवा सकते हो, ठीक है। ये था हमारा पूरा वीडियो का प्रोसेस। आप लोगों को अच्छा लगा है तो वीडियो में लाइक करें, कमेंट करें और सीधा भाई वहाँ जाके आप बातचीत करके आईडी बनवा सकते हो। Thank you so much.